नमस्कार दोस्तों मैं दिन दियाल रमावत आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में हारदिक स्वागत करता हूँ सातियों हम हमारे चैनल में रोज पसों से जुड़ी किसना किसी जानकारी, किसना किसी बीमारी के इलाज, रख रखाव और कारण, लक्षन सब आपके सामने लेके पस्पिक होते हैं उसी प्रकार से आज मैं बक्रों को मोटा तकड़ा करने का जो आपको उपाई बताने वाला हूँ, जो आपको खाद्यान बताने वाला हूँ, यानि उनको हम ऐसा क्या मांटा दें, जिनसे कि हमारे बक्रे एकदम से हेल्दी रहे, और हेल्दी अगर बक्रे रहेंगे, तो हम मैं आपको पिछले वीडियो में बकरों को दिये जाने वाले संतुलित अहर के बारे में बताया था वो वीडियो आई बटन में अपलब देया आप देख सकते हैं वीडियो लंबा था इसलिए हमने उस वीडियो में से बांटा जो देना है हमें आधा किलो रोज अपने बकरे क तो हेल्दी रखने के लिए यो बांटे में क्या-क्या देना है उसको मैंने पीची छोड़ा था तो आज इस वीडियो में मैं संपोल बांटा जो हम अपने बकरे को हेल्दी मोटा ताजा बनाने के लिए देंगे उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूं तो आईए वीडि के एक किलो की रेसिपी में आपको बताने जा रहा हूं यानि एक किलो में क्या-क्या गटक हमें कितनी-कितनी मात्रा में लेना है वह मैं आपको बताने जा रहा हूं अगर आपके पास जैसे की काफी बकरे हैं 20 बकरे हैं तो आप उनके हिसाब से अपना बांटा बना सकते है आप पचास किलो का बना सकते हैं, आप एक क्विंटल का बना सकते हैं, आप दो क्विंटल, पांस क्विंटल का बना सकते हैं, लेकिन जो मैंने एक किलो ग्राम का रेशियो बताया है, उसी रेशियो को आपको बकरों की संख्या और बांटा कितनी मातरां बना रहे हैं, उसको किलो बंटे का जो पहला गटक है. भेड़क है मक्क है. यानी बपका तो हमें मक्क की कीलो बंटे मेंkte 300 gक vista करना हैं मकके को हमें उस बह् creeping डल्य को हमें मोटा यि चले है और मोटा पीजस करके हमें काम के साथ हमें 200 zb week बाजरा बहुत ही अच्छा रहेगा बक्रे के लिए इसके अलावा 100 ग्राम हमें चना एड़ करना है उसमें और 200 ग्राम गेहूं की चोकर एड़ करना है यानि इस प्रकार से यह जो चारों चीज़े हैं वो हमें मिलें इन चारों को हमें मोटा पीस लेना है और पीस करके काम में लेना है इसके अलावा हमें 1 किलो बांटे में 100 ग्राम कपास की खल एड़ करनी है जो की बक्रे की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी रहेगी वो हमें सिर्फ 100 ग्राम ही लेनी है और उसको भी हमें बारिक कर लेना है यानि बिल्कुल छोटे-छोटे टुकडे कर लेना है इन पांचों के अलावा हमें मिनरल मिक्चर जरूर एड़ करना है और मिनरल मिक्चर ज्यादा की जुरुतनी है एक किलो के पिछे आप 30 ग्राम मिनरल मिक्चर एड़ करें किसी भी अच्छी company का मिन्डल mixner जिसमें कि सारे के सारे vitamins और मिन्डल से हो कम से कम 25 से उपर कि ताकि वो आपके बक्रे के सारे के सारे vitamins और मिन्डल से कि पूरती आसानी से कर सके इसके अलावा साती हो हमें Сा यानि एक किलो में 10 g fiance नमक भी एड़ करना है और नमक आप वो ले जिसमें आयोडी मिक्स हो यानि आयोडी नियुक्त नमक हमें 10 क्राम एड़ करना है साथियों इस प्रकार से हमने अपना 1 किलो बांटा त्यार किया है जैसा कि मैंने पहले बताया है आप अपने पसों की क्वांटिटी के आदार पर जो हम बांटा बना रहे हैं उसकी मातरा को आप डिसाइड कर सकते हैं इसके अलावा हम जो 1 किलो बांटा बनाया है जो तरीका बताया है उस तरीके में आपको ये ध्यान रखना है कि जो उपर जो 4-5 चीज़ें बताये जैसे बाजरा गेहूं, मक्का और चना इनको आपको जब पीस लेते हैं तो इसमें मिनरल मिक्सर और नमक एक साथ पहले ही एड़ कर दे यानि आपने अगर एक किंटल बनाया है तो उसको तिरपाल पर रख करके और इन सभी चीज़ों को मिला ले लेकिन उसमें खल ना मिलाए खल जो है वो हमें अलग रखनी है और खल हमें रोज जब देते हैं जब ये बांटा तो उस समय आदा गंटा पहले या एक गंटा पहले आप उसको भिगो दे तो बांटे को भिगो रहे उस समय आप खल को भी शात में भिगो दे लेकिन पहले जब हम स्टोरेज में रख रहे है उस समय आप खल को उसके साथ ना रखे यानि कि जो उपरवाली चीज़े हैं उनको अलग रखे मिनिर्ड मिक्चर और नमग मिला दे लेकिन ख़ड उसमें ना मिलाएं, कपास की ख़ड़ को आप अलग रहें संतुलित आहर में जो ये बांटा बचा था, उसके बारे में भी मैंने आपको डिटेलिंग कर दी है ये बांटा हमें बकरे को रोज आदा किलो देना है, जो फुल बड़ा बकरा है अगर किसी का वज़न ज्यादा है, तो थोड़ा बहुत आप बड़ा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ज्यादा नहीं बड़ाना है, अगर आप ज्यादा बांटा बड़ाएंगे तो बकरे को दूसरी परकार की अपस बगएरा की शिकारित हो जाएगी याने कि जो आइडियल जो बंटा है, उसकी मातरा आदा किलो की ही है और उसके बाद जब आप बंटा देवेते हैं, आदा या एक गुंटा बाद उसको पानी पिलाएं पानी आप बरपेक, आराम से पिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है पानी की आप मात्रा लगातार बकरे के सामने ही रखें तक वो लगातार पानी पीता रहें जो भी उसने खाया है उसका डाइजेशन बहुत ही अच्छा रहें इसके अलावा साथियों मार्केट में कई परकार के लिवर टोनिक्स विटामिन्स, मिनरल्स बगारा मिलते हैं तो आप आराम से दे सकते हैं कोई दिक अदनी है लिवर टोनिक बकरों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेबन रहेगा किसी भी अच्छी कंपनी का लिवर टोनिक लाकरे आप 10 या 20 ml पर डेतें उससे भी बकरे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी है साथियों मैंने जो भी आपको बकरे को हेल्दी बनाने के मोटा तकड़ा बनाने के जो उपाय बताए है मुझे उमीद है आप सभी को अच्छे लगए हो और आप सभी बकरी पालक भाई हैं वो अपने बकरों पर इस्तेमाल करेंगे और उनको मोटा तकड़ा और हेल्दी रखेंगे तो साथियों कैसा लगा आप सभी को हमारे ये वीडियो मुझे जरूर बताईएगा कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगाए तो इसे लाइक जरूर कर ले और जो भाई हमारे चैनल पे नए आये हैं वो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो सब्सक्राइब के आगे बेल वाला बटन जो आपके सामने आएगा उसे दबाना ना भूलें तो साथेयों आप सभी जो सयोग हमारे सेनल को बनाए रख रहे हैं उसे लगातार बनाए रखें और मैं रोज आपके लिए नहीने वीडियो नहीनी जानकारियां हर प्रकार की बिमारियों के इलाज रख रखा उबचार लेके आऊंगा तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं यहीं समाप करता हूँ मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद